जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, जो व्यक्ति माता काली से बात करना चाहता है, कुछ पूछना चाहता है, तो ये भोग दे के उनसे पूछा लेना, सामने से बताएगी माता काली। जी हाँ दोस्तों, कई भक्त हैं माता काली से पूछा लेना चाहते हैं और उनको कुछ तरीका नहीं पता, इतनी नॉलेज नहीं है कि वे किस तरीके से माता काली से और अन्य देवी देवता से पूछा ली जाती है। तो आज मैं आपको बताऊंगी मैं माता काली से कैसे पूछा लेती हूँ, मुझे माता काली सब कुछ कैसे किसी व्यक्ति के बारे में सच्चे वचन के साथ बता जाती है। तो आप लोगों को भी इसी तरह से माता काली से पूछा लेनी चाहिए और पूछा लेने के लिए आपको मतलब पूजा पाठ प्रतिदिन करनी होती है, ठीक है। ये नहीं कि आपने नई नई पूजा पाठ स्टार्ट करी है और आप पूछा लेना चाहते हैं माता काली से, तो ऐसे आपको पूछा नहीं मिलती है। जो व्यक्तियों को समय हो गया है पूजा पाठ करते करते माँ काली की, उसी व्यक्ति को पूछा मिलती है। जब आपको भी समय हो जाएगा पूजा पाठ करते करते, कम से कम जैसे कि पाँच महीने, चार महीने या छः महीने, तो आपको जब से माता काली पूछा देनी स्टार्ट करती है। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को इस वीडियो के माध्यम से ये बताने वाली हूँ आप लोगों को माता काली से किस तरह से पूछा लेनी चाहिए और क्या भोग लगा कर लेनी चाहिए, सब कुछ बताऊंगी। लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जितने भी काली माँ के भक्त हैं, कुछ भक्त ऐसे हैं जो माता काली से पूछा हर तरीके से लेते हैं, लेकिन उनको पूछा तो मिलती है पर सच्चे वचन की नहीं मिलती। मतलब कभी-कभी माँ काली के और अन्य देवी देवता के जो वचन होते हैं वो झूठे भी हो जाते हैं। तो इसीलिए कहती हूँ, सबसे पहले अपने जो देवी देवता की आप पूजा पाठ कर रहे हैं पहले उसे सच्चे वचन में लो, तब जाके उससे कुछ भी पूछा लो, क्योंकि वो सच्चे वचन में रहेगी शक्ति तो वो आपको सच्चे ही वचन देगी सदैव। अगर वो झूठे वचन में रहेगी, जब आप उसे वचन में नहीं लोगे तो वो आपको झूठे वचन भी देगी और सच्चे वचन भी देगी, दोनों ही वचन आपको देने लगती है। तो आपको मैं बता देती हूँ आपको माता काली से किस तरह से पूछा लेनी चाहिए। मैं आपको बता देती हूँ, जैसे मुझे माता काली पूछा देती है आपको भी इसी तरह से सेम लेनी है। तो जब मुझे माता काली से पूछा लेनी होती है तो मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले अग्यारी के ऊपर माता काली को उनका भोग देती हूँ अपने मंदिर के सामने, ठीक है, खड़े होके।
मंदिर के सामने खड़े होकर उनको भोग देती हूँ कपूर के ऊपर। कभी कभी कंडे की अग्यारी पर भी देती हूँ। तो भोग में सबसे पहले मैं माता काली को लौंग बतासे का देती हूँ, सात बतासे चौदह लौंग, ये भोग देती हूँ मैं। एक माता काली का देती हूँ और जो छः भोग हैं मतलब छः बतासे हैं, वो अन्य देवियों के देती हूँ। मैं सिर्फ देवियों के ही भोग माता को ज़्यादातर देती हूँ। फिर उसके बाद मैं माता काली को एक नींबू की भेंट देती हूँ, एक जायफल की भेंट देती हूँ। फिर ये देने के बाद एक मीठा पान चढ़ाती हूँ और सूखा गोले की भेंट देती हूँ और पांच तरह की जो मिठाई होती है वो भी मैं कभी-कभी जब मेरे पे होती है तो मैं माता को वो चढ़ा देती हूँ, ठीक है। तो ये भोग मैं जब भी माता को देती हूँ तो अपने घर के मंदिर में देती हूँ माता का ध्यान करके। अब मैं जब ये भोग दे रही हूँ माता को, तो माता का जब ध्यान लगाती हूँ तो मेरा जो ध्यान है वो डायरेक्ट माता की ओर जाता है और मैं उस समय माता काली से जो भी पूछती हूँ, जैसे किसी के बारे में पूछना है तो उसका नाम पता होना चाहिए, ठीक है। जिस व्यक्ति की आप पूछा ले रहे हैं उसका नाम होना चाहिए, उसके बाप का नाम होना चाहिए, उसके घर का पूरा एड्रेस होना चाहिए जहाँ पर वो रह रहा है, और उसके गांव का एड्रेस होना चाहिए कि वो पहले कहाँ गांव में रहता था, कौन सा गांव है, सब कुछ एड्रेस होना चाहिए, तब जाके सच्चे वचन के साथ पूछा मिल पाती। तो मैं माता को सब कुछ बताती हूँ, हे मैया परमेश्वरी काली Mahakali, ये व्यक्ति है, ये व्यक्ति के घर में क्या दिक्कत परेशानी है, उसका नाम बता देती हूँ, उसके पापा का नाम बता देती हूँ, उसका पूरा एड्रेस बता देती हूँ ध्यान में ही, ठीक है। तो माता काली मुझे पाँच मिनट बाद ही उसका जवाब देती है कि इस व्यक्ति के घर में क्या छोड़ा गया है, क्या दिक्कत आ रही है, इसे कैसे हटाया जाएगा, कैसे इसका उतारा किया जाएगा, सब कुछ माता मुझे एक एक सवाल के साथ बताती है। अब ये नहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सब कुछ पूछते कि इसके घर में क्या दिक्कत है, इसे ऐसा क्या हो गया, इसे वैसा, मतलब सब चीज़ एक बार में पूछते। तो ऐसे आपको कभी पूछा नहीं मिलती। हमेशा पूछा देखने के लिए पहले एक सवाल किया जाता है कि इसके घर में क्या चीज़ है जो ये परेशानियाँ आ रही है, तो माता काली तुरंत उसको बताती है। फिर जैसे उसका जवाब आपको मिल जाए तो फिर दूसरा क्वेश्चन तब आपको करना चाहिए, फिर उसका जवाब मिल जाएगा, फिर तीसरा करना चाहिए। इस तरह से किसी भी व्यक्ति की पूछा लेनी चाहिए माता काली के ध्यान के माध्यम से। माँ काली सब कुछ बता देती है और कुछ कुछ लोगों को तो माँ काली सब कुछ आंखों के सामने दिखा जाती है कि इसके घर में ये चीज़ है और ये कैसे हटेगी, कैसे इसका उतारा होगा, सब कुछ बता देती है। तो आपको इसी तरह से माता काली को उनका भोग लगा के पूछा लेनी चाहिए, सब कुछ आपको भी माता काली बताने लगेंगी। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली बाबा भोलेनाथ आपकी मनोकामना पूरी करें।